हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें तिलक नहीं, कोई वार नहीं करेगा, हिरन का खेट नहीं होगा राजकुमार, अब आप युवा हो गए हैं, बच्चे नहीं रहें, आप अयुध्या की यूराज बनने वाले हैं, यूराज ऐसा आचरा नहीं करते आपको शिकार नहीं करना था तो ना करते, किन्तो आपने सिपाहियों को भी शिकार करने से रोका, क्यूं? शिकार कोई युद्ध नहीं है, जहां धर्म अधर्म देखा जाए, शिकार तो एक क्रिड़ा है, एक खेल है निर्बलों के हत्या करना खेल है, नहीं माताश्री, और यदि ये खेल है, तो इस खेल को तदकाल बंद कर देना चाहिए पिताश्री, आप ही ने तो मुझे शिक्षा दिये, कि निर्बलों की निसहायों की साधार रक्षा करनी चाहिए, और मैंने वही किया, हाँ और वैसे भी निश्पाप प्राणियों की हत्या करना, पाप है माताश्री, पाप राजकुमार, अब हमें आप से शिक्षा लेनी पड़ेगी, कि क्या पुन्य है क्या पाप, क्या धर्म है क्या अधर्म नहीं, नहीं माताश्री, मैंने तो अपने मन की बात बताई है, पता नहीं, जब वो हीरन मेरे सामने आया, तो मुझे ऐसा अनुभव हुआ, कि यदि हमने उस पर बांड छोड़ा, तो वो हीरन हमें श्राप दे देगा, श्राप माताश्री मैं तुम्हें श्राप लेता, तुम्हें पुत्र सुक्ष नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने सिपाईयों को रोका अरे, मैंने आपको प्रणाम नहीं किया प्रणाम पिताश्री आईश्मानदाव प्रणाम माताश्री सदा सुखी भव अब मुझे आज्या दीजे पिताश्री पुत्रस मंजस, मैंने तुम्हें आख कुछ बताने और कुछ दिखाने के लिए बुलाया है मैं जानता हूँ पिताश्री, आप दूसरा विवाह कर रहे हैं नहीं पुत्र मेरे बारे में जो तुम्हें ज्ञान प्राप्त हुआ है, वो सत्य नहीं है तो सत्य क्या है पिताश्री? आओ, तुम्हें दिखाता हूँ आईए राजकुमार ये देखिए, अलग लग राजियों के राजकुमारियों की तस्वीरे है आईए इने देखिए कन्याए सुन्दर है पिताश्री तुम्हें इन में से कौन पसंद है पुत्र? विवाह तो आपको करना है पिताश्री अतह, मेरी दूसरी माताश्री आप ही को चुन्नी होगी पुत्रा समंजस, हम तुम्हारे विवाह के बारे में सोच रहे हैं इन सुन्दर राजकन्याओं में से तुम्हें अपनी पत्नी चुन्नी है असमंजस कौन सी राजकन्याओं तुम्हें पसंद है कोई नहीं कोई नहीं? हाँ, क्यूंकि मेरा विवाह हो चुका है मैंने भक्ती से विवाह कर लिया है माताश्री भक्ती? कौन भक्ती? किस नगर की राजकन्याओं है? नगर का नाम परमधाम है पताश्री और नगर के राजा का नाम है परमेश्वर उसकी पुत्री है भक्ती माताश्री, इस भक्ती की जुड़वा बेहन है मुक्ती यदि भक्ती मुझ पर प्रसन्न हो गई तो वो अपनी जुड़वा बेहन से मेरा दूसरा विवाह करा देगी फिर भक्ती और मुक्ती दोनों मुझे परमेश्वर के परमधाम ले जाएंगी हाँ हर कोई यही तो चाहता है क्यों पिता श्री? क्यों माता श्री?